हेलो एवरीवन वेलकम टो अभीपीडिया पाउड बाई अभीमन्य आई एस एंड सी सेट पेपर 2 की टी 5 सीरीज के अंदर आज का हमारा टोपिक है सीरीज तो स्टुडेंट्स अगर हम प्रिवियस एर के कोश्चन का अनलिसिस करते हैं तो एवरी एर वन तो टो कोश्चन आपके सीरीज के टोपिक में से आते हैं एवरी यर हम नहीं कह सकते देखिये 2015 के अंदर आपका बन कोश्चन था सीरीज के अंदर उसके बाद में 16 और 17 के अंदर सीरीज में से कोई भी कोश्चन एक्जाम के अंदर नहीं आया या फिर one question भी आने के chances हैं तो आप इस topic को छोड़नी सकते और इसके अंदर ऐसा है कि कुछ मुश्किल भी नहीं है skip करने वाला topic नहीं है तो देखिए जो questions आपके exam के अंदर आए हैं वो हम आज discuss कर रहे हैं तो जो भी series है तो यहाँ पर आपके पास में देखी first series given है जो कि आपकी 2015 के अंदर series देखी गई थी तो इस series के अंदर क्या है कि आपके पास में value दिवी है 7, x, 21, 31 and 43 इसमें से आपको क्या find out करना है यहाँ से x की value find out करनी है clear तो सबसे पहले हम क्या करते कोई भी series को देखे कि हंजी जो numbers है नियर भाई के number देखी ठीक है तो हम पहले क्या देखेंगे हंजी कुछ plus minus तो नहीं हो रहा है वो देखेंगे means हम difference find out करेंगी दो यहाँ पर अगर हम difference देखते हैं तो यहाँ पर देखें अगर इन दोनों का आप difference देखते हो तो कितने का difference बन रहा है आपके पास में बचे 12 का difference है 43 minus 31 अगर आप करते हो तो कितने का difference आपका 12 का difference है ठीक है अब अगेन अगर हम यहाँ से यहाँ difference देखते है 21 से 31 का तो हमारा difference कितना आ रहा है 10 का तो idea लगाया जा सकता है कि हांजी यहां पे आपका 2,2 का difference आ रहा है तो अगर यही logic use हो रहा है तो हम आगे यहां पे आपको पास में कितना difference होना चाहिए 8 का difference होना चाहिए और उसके बाद यहां से यहां तक आपका 6 का difference होना चाहिए ठीक है अब इसी को हम apply करके देखते हैं तो यहाँ पे देखे 7 plus 6 कितना हो गया आपका 13 अब 13 आप directly नहीं कह सकते कि 13 ही answer है because आपको आगे भी देखना है कि हाँ जी same logic use हो रहा है नहीं हो रहा तो आगे आपका 8 प्लस करना चाहिए 8 अगर आप प्लस करते हो तो आपके पास में value क्या बन रही है 21 जो की बिल्कुल सही है तो आपकी जो series है बिल्कुल सही जा रही है इस logic के साथ में तो answer क्या आजाएगा आपके पास में 13 आजाएगा clear है तो जब भी कोई भी series आ रही है सबसे पहले हमने क्या देखना है difference ठीक है जी उसके बाद में आपके पास में क्या हो सकता है double difference हो सकता है जो series के अंदर है एक difference हो सकता है अगर single difference से भी ना logic निकल रहा दें double difference double difference के बाद में क्या हो सकता आपके पास में कुछ आपकी AP सिरीज हो सकती है GP सिरीज हो सकती है ठीक है उसके बाद में हमें यह लगता है कि हाँ जी अगर ऐसे भी नहीं आ रहा तो कुछ multiply हो रहा होगा हमारी सिरीज के अंदर और multiplication के साथ में multiply के साथ में आपके पास में क्या हो रहा होगा कुछ plus या minus हो रहा होगा ऐसा भी हो सकता है या फिर division हो रही होगी आपकी सिरीज के अंदर और क्या हो सकता है कि square हो सकता है आपका ठीक है cube हो सकता है तो यह कुछ points आपको जब भी आप सिरीज कर रहे हो Okay, so next question की तरफ move कर रहे, next question है आपकी screen पे, क्या है, ये question आपका 2018 में आया था, मैंने अभी आपको बताया कि 15 के अंदर question आया था आपका series में, उसके बाद 16 और 17, दोनों के अंदर series का कोई भी question देखने को नहीं था, तो उसके बाद में आपका 2018 के अंदर question आया है, question क्या है, date based series है, अब यहाँ पे देखे, date क्या है, 4-12-95, that means क्या है आपके पास में, 4th December 1995 की बात कर रहे है, ठीक है, अब December जो है, ये आपको पता होना चाहिए, जो 12th month है, वो कितने days का होता है, 31 days का है, clear है, अब यहाँ पे आगे जो next number दिया हुआ है, वो क्या दिया हुआ है, अब हमें पता है, 95 के बाद में, next year क्या शुरू होगा, 12th month के बाद में, 96 शुरू होएगा, तो यहाँ पे देखो, दूसरा जो number दिया हुआ है, दूसरी जो date given है, वो आपके पास में क्या है, 1196, अब ह हमें देखना हैं कि इन दू dates की पीच में difference कितना है, कितना difference अब यह देखिए, 4 से पहले आप 31 तक जाओगे, 4 से जब आप 31 माइनस कर रहे हो, 31 माइनस कर रहे हो, तो यहाँ आप से देखिए इन दोनों का difference कितना आ रहा है। आपके पास में 27 का आ रहा है, और साथ में एक total difference between these two dates is 28, clear है, समझ आ गया, नहीं समझ आ गया, एक बार फिर बता रहे हूं, हमने total days देखने देखी, 31 days इसके और एक दिन ही हो गया, तो total 32 days हो गया, आपके last में 32 पे गया है, और यहाँ पे आपकी starting में कितनी थी date, 4 थी 32 क्यों के लिखरी हूं मैं, 34 जो है, वो कैसे बना, 31 days आपके January के, और 31 days आपके December के, और 1 day आपका January का, तो total 32 है, और 32 में से जब आप इसको minus कर रहे हो, तो भी आपके पास में क्या आ रहा है, 28 आ रहा है, clear, तो हमें यहाँ से पता चल गया है, कि इन दोनों का difference कितना है, 28 है, अब देखते हैं कि आगे भी यही use हो रहा है, या कुछ differences में gap है, तो यहाँ पर देखिए यह है, first gen, first gen था आपने पास में, और इसके बाद का number है, क्या है, 29th gen, तो first gen और 29th gen के अंदर आप देखिए, कि कितना difference है, कितने days का difference है, again, 28 days का difference है, तो यहाँ पर भी आपक तो क्या मिल रहा है, 28 का difference मिल रहा है, अब यहाँ पर और चेक कर लेते हैं, यहाँ पर क्या कह रहा है, अब देखिए, January तो गई आपके कितने दिन बच गे, two days तो यह होगे, 29th से 31st तक, अगर 29 से आप 31st तक की बात करते हो, तो यह कितने दिन आपके पास में, two days तो बचे यह आगे, plus, आगे क्या given है आपके पास में, 26th feb, means 26 days आपके यह होगे, again आपका total difference कितना हो गया, दोनों dates के बीच में, 28 days का, that means यहाँ पर भी आपके पास में कितना आ रहा, 28 days, अब यहाँ से logic हमें क्या मिला है, कि every year, sorry, every date is increased by 28 days, 28 days का gap है, that means यहाँ पर भी आपके पास जो next date आएगी, वो भी उसका भी difference कितना होना चाहिए, 28 days का difference होना चाहिए, अब 28 days हम इसके अंदर 26 में directly तो आड कर नहीं सकते, नहीं कर सकते, reason being February है आपकी, और आपको पता है कि फैब के अंदर आपको, अगर आपकी लीपियर है, then 29 days होंगे, और अगर आपकी नों लीप लीपियर, कैसी है, लीपियर है, और लीपियर के अंदर आपके पास में कितने days होते हैं, 29 days होते हैं आपके लीपियर के अंदर, ठीक है, तो यहां से 26 से आपका जो है 29th, तक कितना difference हो गया, 3 हो गया, अब उसके बाद में क्या शुरू हो जाएगा, आपके पास में, आज के कितने लेंगे आप, 28 days का gap करना हमने, तो 3 तो यह हो गया, और 25 हमें और चाहिए, तो आपके पास में कितना हो जाएगा, 28, that means 28 बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, जो date हो गया, आपकी वो कितनी हो जाएगी, 25th of March, और यह कौन सा है आपका, 96, तो यह आपकी कौन सी option है, यहाँ पर option B है, तो correct answer क्या आगया, option B आगया, देखो clear है, यहाँ पर हमने दो dates given है, कुछ, उन dates का difference find out कर लिया, कि कितने days का difference है, और every date के अंदर आपके पास में 28 days का difference है, वही आपने आगे apply किया, तो उससे आपके पास में क्या date आई है, यह 25th March, 96, clear, so next question की तरफ म यह कब आया था, 2019 के अंदर आया था, देखी, यहाँ पर क्या है, आपके पास में 4, 196, 16, अब देखो, यहाँ पर इन दोनों का काफी ज़्यादा difference है, अगे इन दोनों का भी, तो अगर हम देखे, तो direct इन दोनों का link नहीं बन रहे, तो यहाँ पर आपके पास में यह double series हो बाद में जो number आएगा, वो इस series का आएगा, ठीक है, और एक series आपके क्या बन रहे है, यह हो रहे है, means जो x पर जाएगी, clear, अब हम logic देखते हैं, तो यह क्या है आपके पास में देखिए, वैसे तो इस वाली series को तो find out करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि यह तो x के 10 का स्केर है, ठीक है, अगेन आपका यह किसका स्केर है, 12 का स्केर है, उसके बाद में यह देखिए, क्या है, 10 का स्केर है, तो यहाँ पर दो-दो का gap है, देखू, 14, 12, 10, that means कि यहाँ पर क्या आना चाहिए, आपके पास में 8 स्केर, and 8 स्केर विल बी 64, तो 64 आपका आणसर आजाएगा, अगर इसी स्रीज में यहाँ पर 64 आपका गीवन होता, और उसके बाद में कॉस्चन मार्क होता, कि हाँजी अब बताएए क्या आएगा, फिर आपको इसका लोजिक देखना पड़ता, अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहे, यह क्या है, टू स्केर है, ठीक है उसके बाद में 4 स्केर, then 6 स्केर, then 6 स्केर है, यह आपका, यह स्केर था बच्चे, क्या है, 26, ठीक है, और उसके बाद में क्या है, 8 स्केर, तो यहाँ पर आगे का भी हमें नंबर फाइंड आउट करना होता, दमार लो, यहाँ पर होता, आपने पास में X के बाद में कोई Y find out करना है, तो वो क्या हो जाता, आपके पास में 10 स्केर, ठीक है, तो क्या आजाता, 100 आजाता, clear, तो यहाँ पर answer क्या आजाएगा, 64 answer आजाएगा, अब 4th question है, 4th question क्या given है, what is X in the sequence, एक आपके पास में sequence given है और इसके अंदर से आपको क्या find out करना है, X की value find out करनी है, तो अब मैंने आपको बताया, सबसे पहले हम क्या देखते हैं, कि इसके अंदर कोई difference तो नहीं, यह कितना कितना difference बन रहे है, ठीक है, तो अगर difference हम देखे, तो यहाँ पर देखी, कितने का difference है, minus 3 हो रहा है, अब का यहाँ पर, कितने का, 5 का difference है, अब यहाँ पर अगर हम देखते है, 124 से 117 में, तो 7 का difference है, उसके बाद में देखे, 7 यह, तो यह आपके पास में 11 का difference है, कई बार क्या होता है, कि हम दो को, जैसे 2 number find out कर लिए, तो हमें लगता है, कि हाँ जी 2, 2 का difference है, तो यहीं चलेग ठीक है, बट यहाँ पर देखे, 7 के बाद 11 है, minus 9 नहीं है, that means कि 2, 2 का difference नहीं है, यह आपका prime number का difference है, क्या हो रहा है, prime numbers है, ठीक है, अब यहाँ पर देखे, कितने का difference है, आपका again, 13 का difference है, तो next prime number क्या होगा, next prime number, हाँ जी 17 होगा, तो यहाँ पर अपने पास में difference क्या हो और 93 के अंदर से जब आप 17 माइनस करते हो तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? 76. So, आंसर है आपका option C, 76. Clear है? क्या हो रहा है कि हर बार माइनस हो रहा है और माइनस क्या हो रहा है? आपके prime numbers माइनस हो रहे हैं. So, next question देख रहे हैं. Next question आपका alphabetic series है. आपकी देखिए ये भी 2019 के अंदर आई थी. तो इस बार काफी expect कर सकते हो आपकी हांजी series के आने के पूरे-पूरे chances है. आपकी alphabet-based भी series हो सकती है. Numeric-based भी series एक्जाम में आ सकती है. Date-based भी series आ सकती है. तो आपको हर एक तरह की series की practice करनी है, okay? तो जिन-जिन students ने अभी तक subscribe नहीं किया है, चैनल को subscribe कर लिजी. हाजी students, तो हम question discuss कर रहे थे, alpha-numeric series आपकी आयू ही है. तो इस पे series के अंदर क्या है, देखिए. यहाँ पे जब भी इस तरह की series आती है, तो उसका एक छोटा सा logic आपने देखना है, कि यह देख लीजिए कि number of alphabets कितने हैं. ठीक है, सबसे पहले क्या करना है, आपने कि number of alphabets count करने है, ठीक है? तो अब जब 15 alphabets हैं, तो आपने इसके pair बनाने हैं, तो pair क्या बनेगा? या तो आपका बनेगा 3 into 5, या बनेगा 5 into 3, फिर आपने थोड़ा सा analyze करना है, कि अगर मैं 3-3 के pair बना रहे हूँ, तो मेरे पास में देखिए कुछ logic निकल के आ रहा है, यह यहाँ पे देखिए. A, C, फिर यहाँ पे C है, फिर उसके बाद में A है, तो उस हिसाब से हमें लग रहा कि हैंजी इन दोनों में तो लग रहा, बट यहाँ पे फिर C नहीं है, फिर यहाँ पे B, C नहीं है, यहाँ पे C है, that means यह तो नहीं लगेगा, ठीक है? तो दूसरा क्या लगा सकते हो आप हाँ जी दूसरा क्या लगा सकते हो, अगर यह वाला नहीं लग रहा, कि तो दूसरा क्या आओ सकता है, 5 इंटू 3 का लोजिक लगाएंगे हम, ठीक है, तो 5 इंटू 3 के अंदर क्या करेंगे, means हम 5 के पेर बना लेंगे, ठीक है, तो जगर आप 5 5 का पेर बनाते हो, तो यह द फिर शुरू में भी रिपीट है, ठीक है, means शुरू में और लास्ट में रिपीटीशन है, तो यहाँ पे भी रिपीटीशन हो सकती है, तो यहाँ पे अगर हम रिपीट करेंगे, तो देखो हमारा बन रहा है, पहले हम कोशिश करते हैं, कि हाँ जी यही लगाएं, अब यहा आपके पास में A, यहाँ पे है C, तो यहाँ पे क्या आएगा बीच में? B आएगा, ओवियसली, तो यह अपना बन गया, तो हमें क्या-क्या एड करना पड़ा इसके अंदर, फिल ब्लैंक के अंदर, यहाँ पे हमें C एड करना पड़ेगा, यहाँ पे आपके पास में आप तो B add करोगी, और इस fill up में आपके पास में again B आजाएगा, और B आजाएगा, ठीक है, तो gap के अंदर आप इन letters को fill करोगे, तो यह आपका कौन सा है, option B है, I hope clear हो गया होगा, क्या किया हमने पहले क्या करना है, उनके जो है pairs बनाने हैं, तो यहाँ पे 3-5 में अगर हमारा logic नह कुछ चाहिए हमें, ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो, कि double double आ रहा है हमारा number CC, ठीक है, यहाँ पे AA, that means कि जो हमारी 5 letters की एक, जो हमने pair बनाया है, उसके अंदर हमारे आगे के 2 और पीछे के 2 है, वो जो alphabet सेम है, ठीक है, तो वही हमने उसके उपर apply किया, अब हमारे पास किया जाएगा, तो आपका option B is the correct answer, clear students, जिन इन students में अभी तक register नहीं किया है, लिंक के अंदर आपका जो description में उसमें link available है, वहाँ से आप अपने आपको register करवा सकते हो, ठीक है, और अगर आपको class अच्छी लगी, तो class को like करें, channel को subscribe करें, और अपने friends को share करें, so students, thank you so much. जाई एंदर एंदर शची being शच्छी करें, हाई चाई एंदर आपको अंदर आपका नहीं करें, वहाँ करें?